नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका डिजिट हिंदी में और भारतिय मोबाइल निर्वाता कंपनी लावा मोबाइल ने बाजार में अपना नया 5G स्मार्टफोन उतारने की पूरी तैयारी कर ली है हमारे स्वोतों से कुछ जानकारी सामने आई है जिसके अनुसार इस फोन का नाम होगा लावा अगनी 5G शुरुआत में लावा ओफिशल के साथ एक इंट्रू में ये पता चला था कि कंपनी बाजार में 5G फोन उतारेगी और अब 5G फोन को इंटरनेट पर देखा गया है और ये काफी इंप्रेसिव दिखाई दे रहा है डिवाइस डाइमेंसिटी 5G SOC द्वारा संचाली थै औ और इसे च्रिपल कैमरा के साथ पेश किया जाएगा लिकर अभिशीक चैदव के अनुसार नया 5G फोन लावा अगनी 5G नाम से आएगा और इसे 19,999 रुपए में पेश किया जाएगा टिप्स्टर ने डिवाइस की स्पेक से शीट भी सांजा कर दी है लावा अगनी 5G को 9 9 नमंबर को भारत में लाउंच किया जा सकता है लावा के यूट्यूब चैनल ने गलती से 9 नमंबर के लाइव शेडूल को पब्लिक कर दिया था जिसे अब हटा दिया गया है लावा अगनी 5G पंच होल डिस्प्ले और मॉडर्न डिजाइन के साथ आएगा डिवाइस में 90 हर्ट से रिफ्रेश रेट के साथ स्क्रीन मिल रही है इसका डिस्प्ले काफी पतले बेजल के साथ नजर आने वारा है कैमरा के मामले में इसमें 64 मेगा पिक्सल च्रिपल कैमरा सेटप होगा और डिवाइस के फ्रेंट पर सिंगल कैमरा मिलेगा फोन मीडिय टेक और pre-installed apps के साथ आएगा device के bottom में 3.5 mm headphone jack और speaker setup दिया जाएगा तो अब देखना यह है कि 9 November को लावा अगनी 5G phone क्या धूम बचाने वाला है तो वीडियो को तुरंत लाइक कर दें और आप इस phone के बारे में क्या कहना चाहते हैं कुछ पूशना चाहते हैं कुछ जानना चाहते हैं तो नीचे comment में कह सकते हैं 9 November को हम आपके लिए इस phone से जुड़ी धेर सावी जानकर रिले कराने वाले हैं तो अगर आपने subscribe नहीं किया तो कर ले और घंटी का बटन दबा कर all all option जरूर चुनने और जब तक आप हमारे किसी दूसरे वीडियो पर क्लिक नहीं करते तब तक के लिए thank you and bye